दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं bajaj की pulsar 125 न्यू जनरेशन के बारे में, जिसमें आपको मैंने कल दिखाया था कि सिंगल सीट ही आती है और वहां पर आपको किसी भी तरह का फ्रंट में डिस्क देखने को नहीं मिलती है, जो कि 125 सीसी का सेगमेंट नया कलर वेरिएंट में आया हुआ है। यहाँ पर अब आपको स्प्लिट सीट भी देखने को मिलने वाली है और फ्रंट में डिस्क भी देखने को मिलेगी। ऑलरेडी ये bike बन चुकी है और शोरूम पर खड़ी थी, लेकिन डिस्प्ले के लिए बाहर नहीं निकाली गई थी, जिसकी वजह से मेरे पास उसके विजुअल्स नहीं है। लेकिन हाँ, मैंने इस bike को शूट किया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो ब्लैक मेटेलिक फिनिश दिया गया है टैंक पर, टैंक के स्टिकर पर, जिसे आप काउल कहते हैं टैंक का, वहाँ पर जो फिनिश दिया गया है वो बहुत ही ड्यूल टोन में ला देता है, जिसकी वजह से जो bike की लुक है वो काफ़ी हद तक इन्हेंस हो जाती है। इस bike में आपको सेल्फ के साथ साथ किक स्टार्ट दोनों ही चीज़ें देखने को मिल जाती है। प्लास्टिक की क्वालिटी, पेंट की क्वालिटी बहुत अच्छी है, जैसा कि आपको अब तक आता था जस्ट वैसा ही प्लास्टिक की क्वालिटी आपको देखने को मिल जाती है। मेटेलिक फिनिश जो आपको देखने को मिलता है स्टिकर में, वो फ्रंट के साथ साथ आपको रियर के प्लास्टिक फेंडर्स पे भी देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से जो लुक है वो पूरी तरीके से आगे से लेकर के पीछे तक सेम दिखती है। फ्यूल टैंक पर आपको थ्री डी प्रोडक्शन वाला प्लास्टिक दिया गया है, जिससे आप अपने जिप के स्क्रैचेस को बचा सकते हैं, पेंट पर न लगे और टैंक बची रहे। बाकी स्विचेस की क्वालिटी बहुत अच्छी है, कोई भी तरीके का कॉम्प्रोमाइज़ आपको देखने को नहीं मिलेगा। जो मेन चीज़ थी इस वीडियो में बताने की कि आपको मैंने कल दिखाया था कि यहाँ पर जो ड्रम का फ्रंट में और रियर में ड्रम मिल जाता है और सिंगल सीट वाली वेरिएंट मैंने आपको दिखाया था, जो कि ऑलरेडी शोरूम पर मौजूद था, बस मुझे उस वक्त नहीं मिल पाया और मुझे इस बारे में कुछ खास जानकारी भी नहीं थी तब तक कि इसके टोटल 11 वेरिएशंस आ चुके हैं, जिसमें बहुत ही छोटा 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 चेंज करके इस bike को सभी से डिफरेंट किया गया है। लेकिन अभी खुद शोरूम वाले ही इसे डिस्प्ले में नहीं निकाल रहे हैं। इस bike में इंडिकेटर्स आपको अभी भी हेलोजन के देखने को मिलते हैं, हेडलाइट आपको हेलोजन के देखने को मिलते हैं, टेल लाइट हमेशा से ही इसमें एलईडी की आई है तो वो भी आपको अभी भी एलईडी की ही देखने को मिल जाती है। फ्यूल टैंक पर आपको ड्यूल कलर में pulsar लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा, जिसमें से सिल्वर और रेड के कॉम्बिनेशन को मिला करके एक बहुत ही प्यारा सा वेरिएंट बनाया गया है। बाकी आपको रियर के प्लास्टिक फेंडर्स पे भी 125 सीसी लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा। खैर सीसी तो नहीं लिखा रहता अब, लेकिन हाँ 125 ज़रूर लिखा रहेगा। टेल लाइट पुराने जैसी ही है और ये हमेशा से वैसी ही बनी आ रही है। पेट्रोल टी देखने को मिल जाती है, जहाँ से आप अपने bike में पेट्रोल को ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो जिन लोगों के दिमाग में आता था कि यार एफआई की बाइक्स हैं, फ्यूल टैंक में कम से कम 1 लीटर 2 लीटर वाला ऑप्शन होना चाहिए ताकि अचानक से फ्यूल पंप ना ख़राब हो जाए। वैसे फ्यूल पंप ख़राब तो ईएफआई और एफआई में भी नहीं होता है, तो कार्बोरेटर में कहाँ से होगा। बस ये एक छोटा सा लोगों के अंदर मिथ है कि ईएफआई और एफआई वाली बाइक्स में अगर फ्यूल कम हो जाता है अचानक से तो पंप ख़राब हो जाता है।
ख़राब होता है नो डाउट, लेकिन इतना ईजीली नहीं कि बस आप जस्ट ख़राब करके रख ही देंगे एक दो बार में या दस बार में ही, तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इंजन के स्पेक्स जस्ट वही हैं जो 125 सीसी के सेगमेंट में अभी तक आया करते थे और इंजन की क्वालिटी में भी कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया है। फिलहाल जो वेरिएंट मैंने आपको कल दिखाया था इसमें तो आपको CBS देखने को मिल जाता है, फ्रंट में 130 mm का ड्रम दिया गया है, रियर में 130 mm का ड्रम दिया गया है। लेकिन जिस bike में आपको मैंने बताया कि फ्रंट में डिस्क आ रही है, वहाँ पर आपको 220 mm की फ्रंट में डिस्क और रियर में 130 mm का ड्रम देखने को मिलेगा। बात करें अगर इस bike में ABS आने की, तो हाँ ये बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। ऑलरेडी bajaj ने अपनी प्लेटिना में जब ABS डाल दिया है तो pulsar की 125 सीसी की सीरीज़ में ABS डालना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। हो सकता है कि ऑलरेडी वो bike बन चुकी हो, टेस्टिंग में हो, और आपको bajaj की आदत पता भी है कि वो कभी भी किसी भी bike को मैन्युफैक्चर करने के बाद या फिर कुछ भी चेंज करने के बाद शो ऑफ नहीं करता है। वो जस्ट अपनी बाइकों को एज it is बिना कुछ बोले, बिना किसी भी तरीके का धूम धड़ाका किए शोरूम पर अपनी बाइकों को पहुंचा दिया करता है और लोगों को एक हार्ड सरप्राइज़ देखने को मिल जाता है। जस्ट वैसा ही आज तक मैंने अपने पिछले दो साल में देखा हुआ है कि bike के मामले में bajaj एक ऐसी कंपनी है जो कभी भी अपने चेंजेस को शो ऑफ की तरीके से नहीं लेती है। जस्ट वो एक नया जनरेशन, नया वेरिएंट या फिर आप कह सकते हैं कि समय के साथ थोड़ा बहुत बदलाव के हिसाब से वो अपने चेंज को करते जाते हैं और लोगों तक प्रोवाइड करवाते जाते हैं बिना किसी इनॉग्रेशन के, बिना किसी उद्घाटन के, बिना किसी फीता कटिंग के। तो आप ये बात कह सकते हैं कि bajaj शायद इंडिया की एक ऐसी कंपनी है जो कभी भी शो ऑफ नहीं करती है अपने किसी भी वेरिएंट में चेंज करने के टाइम पर। अब बात करें अगर इस bike के ऑन रोड प्राइस की, तो जो ड्रम वाला वेरिएंट है इसकी प्राइस तो अट्ठासी हज़ार रुपये रखी गई थी, लेकिन देख लेते हैं कि डिस्क वाले वेरिएंट के आने के बाद उसका प्राइस क्या रहने वाला है। मेरा मानना है कि लगभग लगभग तीन से चार हज़ार रुपये की प्राइस बढ़ोतरी होगी ऑन रोड प्राइस पर। तो मान सकते हैं कि लगभग लगभग तिरानबे से बानबे हज़ार रुपये का प्राइस ऑन रोड पड़ेगा, जिसमें आपको फ्रंट में डिस्क और स्प्लिट सीट देखने को मिल जाएगी। दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो कैसे लगी जल्दी से नीचे कमेंट में बता देना। भाई वीडियो अच्छी लग गई है तो लाइक ज़रूर कर देना। चलिए फिर मिलते हैं किसी और एक अमेजिंग सी वीडियो में, तब तक यार ख्याल रखना अपना और अपनी बाइक्स का। Bye bye.